अगर आप तैयार हैं अपने आप को बेहतर बनाने के लिए तो साथियों हम भी तैयार हैं आपको एक अच्छे से कंप्लीट रिवीजन करवाने के लिए। इन दो महीनों के अंदर आप अगर हमारे साथ साथ भी चले तो आपका कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा फ़र्स्ट ग्रेड का। रिवीजन की ये पहली स्पेशल टेस्ट सीरीज है जिसके अंदर हम जो प्रज्ञा प्रवाह है पद्य भाग, वहाँ से आज प्रारंभ कर रहे हैं। आज की इस वीडियो के अंदर तीन पाठों के महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नों का संकलन किया गया है। तो वीडियो को लाइक करना और सभी ग्रुप के अंदर ज़रूर ज़रूर शेयर करना ताकि जितने ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचेगा उतने ला उतने ज़्यादा लोग हमसे जुड़ पाएंगे और इसका लाभ ले पाएंगे। बिना किसी देरी के चलिए शुरुआत करते हैं और कमेंट करके बताइएगा कैसा लग रहा है।
कबीर कौन सी शाखा के सर्वप्रमुख एक महान संत हैं? तो कबीर जो है ज्ञानमार्गी शाखा के निर्गुण भक्ति में सर्वप्रमुख संत हैं। कबीर के जन्म को लेकर क्या किंवदंती है? तो इनके जन्म के विषय में कहा जाता है कि ये एक विधवा ब्राह्मणी की कोख से उत्पन्न हुए थे। और कबीर को लोकलाज के भय से कौन से तालाब के किनारे छोड़ दिया गया फिर? तो लहर तारा तालाब के किनारे इनको छोड़ दिया गया था। अगर पालन पोषण की बात करें कि कबीर का पालन पोषण किसने किया था, तो निसंतान जुलाहा दंपति नीरू और नीमा ने इनका पालन पोषण किया था। अगर कबीर के स्वभाव की बात आ जाए तो इनका स्वभाव एकांत प्रिय, चिंतनशील और साधु सेवी प्रकार का था। कबीर ने आत्मज्ञान और प्रभु शक्ति का अमृत तत्व किन से प्राप्त किया था? तो सदगुरु रामानंद ने कबीर ने आत्मज्ञान और प्रभु शक्ति का अमृत तत्व प्राप्त किया था। कबीर किस प्रकार की पूजा पर विश्वास करते थे? तो ये केवल आत्मिक उपासना अर्थात मन की पूजा पर ही विश्वास करते थे, यकीन रखने वाले थे। मध्यकाल का क्रांति पुरुष किन्हें का माना जाता है, कहा जाता है? तो मध्यकाल में अगर क्रांति पुरुष की बात आती है तो वहाँ पर क्रांति पुरुष होगा कबीर। कबीर के हिंदू और मुसलमान के विषय में क्या विचार थे? तो कबीर के हिंदू और मुसलमान के विचार थे कि हिंदू और मुसलमान दोनों एक ही परमपिता की संतान है। कबीर की भाषा को क्या कहा जाता है? तो पंचमेल खिचड़ी और सदुकड़ी भाषा थी इनकी। कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा? तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था वाणी का डिक्टेटर। अगर ये प्रश्न आता है तो महावीर प्रसाद द्विवेदी भी आएगा साथ में, तो ध्यान रखें डिक्टेटर किसने कहा था? हजारी ने। डिक्टेटर हजार, डिक्टेटर हजार, इस तरीके से ध्यान रखें इस बात को। कबीर का जो काव्य संग्रह वो किस नाम से प्रसिद्ध है? मूलतः यही है, तो बीजक है।
कबीर ने सतगुरु को महत्व क्यों दिया है? ये इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, सतगुरु को महत्व क्यों दिया है? तो कबीर का मानना है कि साधक को साधना का सच्चा मार्ग है जो गुरु ही दिखा सकता है और उसका साक्षात्कार पर ब्रह्म से करा सकता है। माया दीपक नर पतंग में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार होगा यहाँ पर। यह तन विष की बेलरी, कवि ने ऐसा क्यों कहा है? कवि ने इस तन को विष की बेलरी क्यों कहा है? तो कवि ने इसलिए कहा है कि मनुष्य का जो शरीर है उसको संसार के विषय भोगों में <coughs> लगाए रखता है और परमात्मा की प्राप्ति में बाधक बनता है वो। कबीर ने अपने काव्य में संदेश दिया है, तो कबीर ने अपने काव्य में, संपूर्ण काव्य में केवल समाज सुधार को, समाज की प्रगति का ही संदेश दिया है। पासा पकड़ा प्रेम का में प्रयुक्त अलंकार है, तो इसके अंदर अनुप्रास और रूपक अलंकार है। अलंकार, छंद, इनकी भी हमारी डिटेल्स से कक्षाएं लगाई हुई है, बिल्कुल वाइट बोर्ड पे पढ़ाया हुआ है अच्छे से, आप उनको प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए। और बाकी का जो कुछ बचा है फ़र्स्ट ग्रेड वो भी सारा करवा दिया जाएगा। कबीर ईश्वर की उपासना के लिए आवश्यक मानते हैं सदगुरु को। दोस्तों स्नातक स्तर सेकंड ग्रेड वाला करवा के निश्चिंत रहे, आपका लगभग तो करवा ही आया फ़र्स्ट ग्रेड का, और जितना भी बाकी रहा है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से फ़र्स्ट ग्रेड का संपूर्ण पाठ्यक्रम करवाया जाएगा आपको। कबीर के अनुसार साधक के हृदय में ब्रह्म के प्रकट होने से पूर्व क्या रहता है? कि कबीर के अनुसार जो साधक होता है उसके <coughs> हृदय में ब्रह्मा का जब वास हो जाता है, प्रकट हो जाता है ब्रह्म, तो उससे पूर्व उसके में क्या रहता है? तो ब्रह्मा के प्रकट होने से पूर्व साधक के मन में ज्ञान का अंधकार भरा रहता है। भ्रमी भ्रमी में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर होगा पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। और कबीर के अनुसार किनका जन्म व्यर्थ नष्ट हो जाता है? तो जो मनुष्य, कबीर कहता है कि जो मनुष्य सदगुरु द्वारा जो उपदेश दिए जाते हैं उनके अनुसार अगर वो आचरण नहीं करता है तो उसका जो जन्म है वो व्यर्थ ही नष्ट हो जाता है। गुरु के बिना क्या-क्या काम निष्फल होते हैं? तो गुरु के बिना कबीर कहते हैं कि माला फेरना, दान देना इत्यादि सभी काम है जो निष्फल है, व्यर्थ हैं। क्या देख कर भी गुरु को पाना, क्या देखकर भी गुरु को पाना सस्ता सौदा है? तो अपना सिर देकर भी गुरु को पाना अगर गुरु मिले तो सस्ता है ये सौदा। कबीर के मन की कौन सी इच्छा पूरी नहीं हो सकी? बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान रखिएगा इसे। तो कबीर गुरु को अपना सर्वस्व देना चाहते थे, गुरु को सब कुछ देना चाहते थे, पर वह क्या दे, क्या देकर गुरु को संतुष्ट करे कि ये इच्छा उनकी पूरी हो सके।
लोचन अनंत उघाड़िया, लोचन अनंत उघाड़िया में कबीर ने गुरु के बारे में क्या बताया है? तो परब्रह्म की प्राप्ति आत्मज्ञान से हो सकती है। वह मन की आंखों से दिखाई देता है। गुरु अपने उद्देश्य से मन की आंखें खोलकर उनके दर्शन कराता है। जो गुरु होता है उसका उद्देश्य होता है, वो उपदेश देता है तो उसके शिष्य की मन की आंखों को खोलकर अपने परम तत्व का दर्शन कराता है।
तो तुलसीदास जी के विषय में आपको सामान्य जानकारी दे देता हूँ। इनका जन्म 1532 में उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राज राजापुर गांव में हुआ था। निधन 1623 के अंदर। और इनकी जो प्रमुख बारह रचनाएं हैं अवधी भाषा में और ब्रज भाषा में, उन सभी रचनाओं का जो संकलन है वो पेज आपको वीडियो के आखिर में दे दिया जाएगा। चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को आपको शेयर करना है, जोड़ना है। चलिए देखते हैं प्रश्नों को हम। महाकवि तुलसीदास जी किस काव्य धारा के कवि थे तथा वे किसके उपासक थे? तो सगुण काव्य धारा के वह राम के उपासक थे। तुलसीदास जी के माता पिता का नाम, तो पिता का नाम <coughs> आत्माराम और माता जी का नाम तुलसी। पत्नी के विषय में आप जानते हैं रत्नावली नाम था। श्री राम के प्रति अनन्य भक्ति ने इन्हें कौन से दिव्य ग्रंथ की रचना करवाई? तो रामचरित मानस ये रचना करवाई थी। श्री राम के प्रति इनकी अनन्य भक्ति थी। जो तुलसीदास जी की प्रतिनिधि रचना जो कोटि कोटि जनमन का कंठहार बन गई, तो रामचरित ही वह, रामचरित मानस ही वह रचना है जो जनमन के कंठ का हार बन गई और हर जगह गाई जाती है, सुनी जाती है। तुलसी के काव्य की भाषा है अवधी। इन्होंने ज़्यादातर <coughs> अवधी में लिखा, ब्रज में भी लिखा। कौन कौन सी रचनाएं लिखी वो हम आगे बात करेंगे। लास्ट में वीडियो के आखिर में आपको एक पेज दे दिया जाएगा। सीता जी ने राम से क्या कारण बताकर ठहरने का आग्रह किया? कि लक्ष्मण जी जल लेने गए, जरा ठहर जाओ आप। ग्राम वधुएं सीता जी से राम में क्या पूछ रही है? कि श्याम वर्ण वाले कौन है? जो ग्राम वधुएं हैं वो सीता जी से राम में चलते हुए रास्ते में पूछ रही है कि वो श्याम वर्ण वाले कौन है। पुर ते निकसी रघुबीर बधु में रघुवीर बधु शब्द किसके लिए आया आया है यहाँ पर या प्रयुक्त हुआ है? तो रघुवीर वधु किसके लिए आया? सीता के लिए। पबी पाहन हूँ ते कठोर हियो है, पत्थर से भी कठोर हृदय, उक्त पंक्ति में किसका बताया गया है? तो कैकेयी को पत्थर से भी अधिक कठोर हृदय वाला बताया गया है।
सुनी सुंदर बेन सुधारस सान सयानी है, जान की जानी भली, पंक्तियों में कौन सा अलंकार प्रयुक्त हुआ है? <coughs> तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है जो प्रयुक्त हुआ है। स वर्ण की बार बार आवर्ती के कारण सुनी में स, सुंदर में स, सुधा में स, सया, साने, सयाने, तो इनकी वजह और आगे जान की जानी इनमें। वन मार्ग में मुनिवेश में कौन प्रस्तार कर रहे हैं? तो राम और लक्ष्मण जो है मुनिवेश धारण करके वन की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। सीता की अधीरता देखकर राम को कैसा महसूस हुआ, क्या करने लगे? तो सीता की अधीरता देखकर राम के आंसू है जो टपकने लगे। सीता को थकी हुई जानकर राम ने क्या कहा, क्या किया कि देर तक अपने कांटे निकालने लगे ताकि सीता जी जो थक गई है थोड़ा वो आराम कर ले, विश्राम कर ले। सीता को वन भूमि पर नंगे पैर चलते देख दुख हो रहा था। किन को दुख हो रहा था? ग्राम वधुओं को। कामदेव की, अच्छा प्रश्न है, कामदेव की पत्नी रति को थोड़ी सी सुंदरता किसने दे दी है? सीता ने। <coughs> यहाँ पर कामदेव की जो पत्नी है रति, उसको सुंदरता किसने दी है? सीता ने। सीता के ने नेत्रों के संकेत से ग्राम वधुओं को क्या समझा दिया है? तो सीता ने अपने नेत्रों से, नेत्रों के संकेत से इशारा करते हुए ग्राम वधुओं को समझाया कि राम उनके पति हैं, वो जो चल रहे हैं। वन गमन पाठ में संकलित सवैये कहाँ से संकलित किए गए हैं? तो जो ये प्रश्नों का संकलन है वन गमन से है हमारे, तो ये कहाँ से संकलित हैं? तुलसीदास जी द्वारा जो रचित कवितावली है उसके अयोध्या खंड से ये <coughs> सवैये वनगमन शीर्षक से लिए गए हैं। वन के मार्ग पर कुछ दूर चलकर सीता ने राम से क्या पूछा कि अभी कितना और चलना होगा और पर्णकुटी कहाँ बनाएंगे? राम के द्वारा छाया में बैठकर देर तक अपने कांटे निकालने का सीता के मन पर क्या प्रभाव हुआ? तो सीता ने ये जान लिया कि राम उनसे बहुत प्रेम करते हैं, उनका शरीर रोमांचित हो गया और आंखों में आंसू भर आए उनके भी। पसीने की बूंदों से युक्त राम के सांवले शरीर को कवि ने किसके समान बताया है? तो पसीनों की बूंदों से युक्त राम का जो सांवला शरीर था उसको तारों से भरी काली रात के समान बताया। किसके समान? तारों से भरी काली रात के समान। साथियों विश्वास रखिए, फ़र्स्ट ग्रेड के पेपर से पहले पहले आपको, उससे पहले क्या, उससे दो महीने पहले ही आपको सभी ग्यारहवीं और बारहवीं के पाठों के सभी पाठों के प्रश्नों के टेस्ट सीरीज आपको दोबारा से ये उपलब्ध करवा दी जाएगी और ज़बरदस्त तरीके से।
धरती किस के पद पंकज को छूकर सकुचा रही है? तो राम सीता के चरण कमलों को छूकर धरती है जो सकुचा रही है। श्रम सीकर सांवरी दे लसे मानो रसी महातम तारकमे। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। कामदेव को अपनी सुंदरता से किसने जीत लिया है? तो राम लक्ष्मण ने अपनी सुंदरता से <coughs> जीत लिया है। रानी कैकेयी के बारे में ग्रामीण स्त्रियों के क्या विचार थे? तो ग्रामीण स्त्रियों के कैकेयी के बारे में विचार थे कि कैकेयी महाअज्ञानी है, उसका हृदय पत्थर तो क्या वज्र से भी अधिक कठोर है। ऐसी मनोहर मूर्ति ये में ग्राम वधुओं ने किन की ओर संकेत किया है? तो राम लक्ष्मण और सीता की ओर संकेत किया है। ऐसी मनोहर मूर्ति ये, इसके अंदर राम और राम लक्ष्मण और सीता की ओर संकेत किया है। ग्राम वधुओं ने राम लक्ष्मण सीता को किसके योग्य बताया है? तो ग्राम वधुओं ने राम लक्ष्मण सीता को आंखों में बसाए जाने के योग्य बताया है। ये देखिए दोस्तों, जो तुलसीदास द्वारा रचित बारह प्रमुख ग्रंथ हैं, अवधी भाषा में जो रचित है उनमें रामचरितमानस, जिसकी रचना पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में <coughs> सात कांड है इसमें। पार्वती मंगल, इसमें एक सौ चौंसठ हरिगीति का छंद है। पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में, पंद्रह सौ छियासी में ही जानकी मंगल दो सौ सोलह छंद है इसमें। पंद्रह सौ छियासी में ही रामलला नैचू, जिसमें बीस सोहर छंद है। सोलह सौ बारह ईस्वी में बरवे रामायण सिक्सटी नाइन बरवे छंद, इसमें भी सात कांड है। सोलह सौ बारह ईस्वी में ही वैराग्य संदीपनी बासठ छंद है इसमें। सातवीं है अवधि की रचना, बारह में रामाज्ञा प्रश्नावली। फोर्टी नाइन फोर्टी नाइन दोहों के सात सर्ग अवधि एवं ब्रज भाषा दोनों में रचित है। ये तो अवधि की हो गई। अब ब्रज भाषा में जो इनकी प्रमुख पांच रचनाएं वो है पंद्रह सौ अठहत्तर गीतावली, तीन सौ तीस छंद माने जाते हैं, सात कांड है इसमें भी। पंद्रह सौ तिरासी में दोहावली, पाँच सौ तिहत्तर दोहे तुलसी द्वारा जो रचित विभिन्न काव्य ग्रंथ है उनमें से पंद्रह सौ तिरासी में विनय पत्रिका दो सौ छिहत्तर पद बताए जाते हैं। पंद्रह सौ नवासी में कृष्ण गीतावली इकसठ पद और सोलह सौ बारह ईस्वी में गीतावली तीन सौ पैंतीस छंद, इसमें भी कितने सात कांड है। आगे देखते हैं हम मीरा के प्रश्नों को।
मीरा की माता के देहांत हो जाने के बाद में मीरा का लालन पालन कहाँ पर हुआ था? तो दूदा जी के पास में मेड़ता के अंदर इनका लालन पालन हुआ था। मीरा के पिता का क्या नाम था? मीरा के पिता का नाम था रत्न सिंह। अगर आप साथियों मनोयोग से इन वीडियो को ध्यान से सुनोगे और देखते जाओगे तो यकीनन आपने अगर एक बार पाठ पढ़ रखा है तो ये सारे प्रश्न याद हो जाएंगे, पूरा पाठ आपके मस्तिष्क में स्थायित्व ले लेगा। मीरा बाल्यावस्था में ही किसके प्रेम में मतवाली हो गई थी? तो कृष्ण प्रेम में मतवाली हो गई बाल्यावस्था में। मीरा का कृष्ण के प्रेम, मीरा का कृष्ण प्रेम धीरे धीरे किस में बदल गया था? अटल अनुराग के अंदर बदल गया था। और मीरा की कौन कौन सी रचनाएं हैं जिनमें नरसी जीरो मायरो है, गीत गोविंद की टीका, मीराबाई का मल्हार, राग सोरठ के पद और मीरा के पद आदि इनकी ये प्रमुख रचनाएं हैं। मीरा की भक्ति किस प्रकार की थी? माधुर्य भक्ति। और कहीं माधुर्य भक्ति नहीं आए तो दाम्पत्य भक्ति आ जाए, माधुर्य भक्ति नहीं आए तो ये भी सही माना जाएगा, दाम्पत्य भक्ति। मीरा का काव्य किस प्रकार का है? तो मीरा का जो काव्य है वो गीति काव्य प्रकार का है। मीरा के काव्य की प्रमुख भाषा कौन सी है? ब्रज भाषा है मीरा के काव्य की। मीरा स्वयं को किसकी दासी मानती है? भगवान श्री कृष्ण की। सोना कुंदन कैसे बनता है? तो सोना आग में तप तप कर कुंदन है जो बनता है। सास ननद ने किस प्रकार मीरा को तकलीफें दी? तो सास मीरा से लड़ती रहती थी और ननद उनके कृष्ण प्रेम को लेकर खींचती रहती थी उनसे। मीरा को रोकने के लिए पहरा और चौकी किसने बिठाई थी? तो मीरा को रोकने के लिए पहरा और चौकी किसने? राणा ने बिठाई थी। मीरा ने अपने प्रियतम की सेज बताई है गगन मंडल पर। ध्यान रखिएगा, मीरा ने अपने प्रियतम की सेज कहाँ बताई है? गगन मंडल पर। और मीरा ने मतवाला किसको बताया? वहीं मीरा ने मतवाला बादल को बताया है। सेज तो गगन मंडल पर प्रियतम की और मतवाला किसको? बादल को बताया है। लोक लाज और कुल की कान मर्यादा के बारे में मीरा ने क्या कहा है? तो मीरा कहती है कि लोक लाज और कुल की कान कान या मर्यादा को मैंने पानी के समान बहा दिया है। गरक गए सनकाणी, मीरा के इस कथन का अर्थ क्या है? तो उनके हृदय में कृष्ण प्रेम रूपी बाण धस गया, गरक गया यानी धस गया। कृष्ण का जो प्रेम रूपी बाण है वो धस गया है और उसके प्रभाव से वह पगला गई है, बिल्कुल बोरा गई है। भगवान ने ग्राह से किसकी रक्षा की थी? तो ग्राह से गज यानी हाथी की रक्षा की थी। ग्राह यानी <coughs> मगर, मगर से गज की हाथी की रक्षा की थी। मीरा के दर्द को कोई भी क्यों नहीं जानता था? तो मीरा का दर्द कोई शारीरिक पीड़ा नहीं थी, वह तो उनकी विरह वेदना थी, अंतर वेदना थी, जिसे केवल कृष्ण ही जानते थे।
मीरा ने अपनी सेज कहाँ बताई है? तो सूली के ऊपर अर्थात कांटों पर। सूली, प्रियतम की देख ध्यान रखना, प्रियतम की सेज तो बताइए गगनमंडल पर और अपनी सेज बताइए सूली के ऊपर अर्थात कांटों के ऊपर। मीरा ने घायल की गति घायल जाने ऐसा क्यों कहा है? तो मीरा श्री कृष्ण के वियोग दुख से घायल या पीड़ित है, उनकी वेदना को श्री कृष्ण का प्रेम ही जान सकता है कोई। मीरा के, मीरा की जो पीड़ा है वो कब मिट सकती है? श्री कृष्ण के मिलन से ही मीरा की पीड़ा है जो मिट सकती है। मीरा को बादल से किसका संदेश लेकर आने की आशा थी? तो प्रियतम श्री कृष्ण का संदेश लेकर आने की बादल से ऐसी आशा थी। तो दोस्तों, प्रश्न तो बनने को बहुत बन सकते हैं, कितने ही बनाओ चाहे, लेकिन हमें जो लगता है कि हाँ ये उचित है, इनसे आने की संभावना है, तो उन्हीं श्रेष्ठ प्रश्नों का संकलन कर रहे हैं। तो जुड़े रहें, अच्छा लगे तो लाइक करें। और दोस्तों, अब ये आपका फ़र्ज़ बनता है, आपका कर्तव्य बनता है कि हमारी मेहनत को आप और संबल दें, और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल से जोड़ें।